जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मेरा नाम है कमलेश और आप देख रहे हैं KK furniture. दोस्तों अगर आप भी कारपेंटर का काम करते हैं तो आपको भी कंपनी से मतलब मत्था, फेसिया, मोड़ी जो भी बोलते हैं आप इसको कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो ये चीज मंगा के आपको इस drawer में फिक्स करना होता है। तो किस तरह से फिक्स करना है दोस्तों, यही इस वीडियो में हम जानने वाले हैं और आपको ये भी बताएंगे कि इसके ऊपर दो तीन अगर आपको फिक्स करना है तो किस तरह से फिक्स करना है। दोस्तों वीडियो शुरू से लेकर लास्ट तक देखिएगा तभी समझ पाएंगे, अगर बीच में काट देंगे तो आपको समझ में नहीं आएगा। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा वीडियो शुरू से लास्ट तक देखिए। तो दोस्तों कंपनी फिनिशिंग जब भी फेसिया लगाना रहता है तो आपको इस तरह से आगे की तरफ एक पट्टी लगा देना रहता है। तो यहाँ पे देखेंगे हमने ये साइड वाला जो पट्टी है वो थोड़ा एक्स्ट्रा रखा रखा है और इसको कम रखा है। अगर सामने आपको मतलब लॉक लगाना रहता है तो इसको कम रखिए, इसको मतलब लॉक जितना आने सर का रहता है उतना जगह दो इंच के आसपास छोड़ दीजिए, धार से दो इंच कम रहेगा तो लॉक आसानी से लग जाएगा। तो इस हिसाब से इसको कम करके फेसियल लगाना है तो ये पट्टी को लगाना है तो उससे क्या होगा, अंदर की तरफ से स्क्रू मार के इसको फिटिंग करने के लिए ऑप्शन रहेगा। अगर आपको डायरेक्ट अपने हाथ से बना के लगाना है तो इसमें धार के सामने से मतलब रख के सामने से स्क्रू लगा फिक्स कर सकते हैं, क्योंकि वो पूरा फाइनल रहता है तो उसको फिक्स करने में तकलीफ होगा, तो इसके लिए पट्टी लगाना जरूरी है। दोस्तों मत्था जब भी फिटिंग करते हैं तो पहले एक बार के लिए क्या करना है, यहाँ पे रख के चेक कर लेना है कि मत्था जो हमारा है, जो सामने का फेसिया है, मोड़ी, मैं तो इसको मोड़ी बोलता हूँ, जैसे भी बोलता हूँ, आप क्या बोलते हैं कमेंट करके जरूर बताना। तो इसको पहले रख के चेक कर लेना है बराबर है कि नहीं है। उसके बाद क्या करना है, अभी यहाँ पे देखेंगे तो हमारा Acrylic finishing है और धार पे भी एक्रेलिक एज बीडिंग लगा हुआ है। तो यहाँ पे अगर हम पेंसिल से चाहे पेन से मार्किंग करेंगे तो चलेगा नहीं, तो हम क्या करेंगे यहाँ पे धार पे थोड़ा एब्रो टेप चिपका देंगे। तो हमको क्या करना है दोस्तों, इस तरफ से लेबल रखना है और नीचे से भी लेबल रखना है। तो हम क्या करेंगे, तो यहाँ पे देखेंगे जो drawer का एकदम धार है उसके हिसाब से यहाँ पे मार्किंग कर लेंगे। अब ये मार्किंग को क्या करेंगे दोस्तों, काट कोने से हम खींच देंगे। तो इसको हमने काट कोने से खींच लिया है। अब क्या करना है, अब जैसे मान लीजिए हमको फेसिया जो drawer है, जो मत्था है, यहाँ से नीचे से लेबल लेना है, तो हम क्या करेंगे, यहाँ से मेजरमेंट करेंगे ये धार तक, ये धार तक जो मेजरमेंट आएगा उसके हिसाब से हम फेसे में मार्किंग कर लेंगे। इसका मेजरमेंट दोस्तों हम एमएम में करेंगे, उससे हमको होगा ये कि हमारा जो फॉल्ट नहीं आएगा। तो हम एमएम में कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमारा सैंतीस एमएम आ रहा है, तो हम क्या करेंगे, तो हम नीचे यहाँ पे सैंतीस एमएम का मार्किंग कर लेंगे। अब सेम तरीके से दोस्तों इस तरह भी मार्किंग कर लेंगे, क्योंकि हो सकता है कि हमारा जो ये drawer थोड़ा बहुत एक दो एमएम ऊपर नीचे रहे, तो अब मेजर दोनों तरफ कर लेंगे तो ज्यादा आसानी होगा। तो हम क्या करेंगे, इस तरह भी मेजरमेंट कर लेते हैं। अब हम वो मेजरमेंट को दोस्तों इस तरफ उतार लेते हैं। अब दोस्तों हमने जो मार्किंग किया है एकदम उसके बगल में ही यहाँ पे खीले लगा देंगे। तो मान लीजिए हमने मार्किंग किया हुआ तो मार्किंग एकदम सट के है, तो ये मार्किंग वो धार को मैच हो जाएगा। तो कुछ इस तरह से दोस्तों हम यहाँ पे भी खीले लगा देते हैं।
दोस्तों हमने खीला लगा लिया है, हमने नीचे पेपर लगाया क्योंकि इसमें एक रैली सीट लगे वाला है तो स्क्रैच आ जाएगा, वो सब वो सब बात का आपको ध्यान देना है कि खराब ना होने पाए। तो हम इसको क्या करते हैं दोस्तों, अब इसके इसके जगह पे ये जो खीला है ये यहाँ पे टच करेंगे और नीचे वाला खीला यहाँ पे टच करेंगे, तो वो हिसाब से इसको रख के चेक कर लेंगे कि हमारा जो खीला है बराबर है कि नहीं है। तो यहाँ पे मैं रख के देखता हूँ तो हमारा जो फेसिया है दोस्तों, जो मत्था है एकदम बराबर सही जगह पे आ रहा है। अब हम क्या करेंगे, इसको फिक्स करेंगे। तो फिक्स किस किस तरह से करना है वो मैं जान लेते हैं। तो इसको निकाल के वापस यहाँ पे रख देते हैं और इसमें से drawer जो है वो निकाल लेते हैं। अब क्या करेंगे दोस्तों, यहाँ पे अब इसको ये खीले में टच करना है, इस तरह से ये drawer को इसमें टच कर देना है। और पीछे साइड में आपको दिखाना चाहूंगा तो पीछे साइड भी कुछ इस तरह से इसमें खीले में टच कर देना है, दोनों बाजू इस तरह भी इस तरह से टच कर देना है। दोस्तों इसको इसके जगह पे रखने रखने के बाद हम स्क्रू से फिक्स करेंगे। तो स्क्रू आपको कितना लगाना है, जैसे मान लीजिए ये जो मोटाई है और ये जो फेसिया है जो मोड़ी है उसका मोटाई लेने के बाद आपको स्क्रू इतना लेना है कि बाहर न निकलने पाए, तो हिसाब से आपको इसको अंदर से स्क्रू लगाना है। तो मैं भी क्या करता हूँ, इसमें स्क्रू लगा देता हूँ। हमने दोस्तों तीस एम एम का स्क्रू लिया है क्योंकि हमारे बीस एम एम का मोड़ी है और बारह एम एम का ये मतलब अंदर का drawer का पट्टा है, तो ये दोनों मिला के समझो बीस एम एम से ज़्यादा हो जाएगा। तो उसके हिसाब से हमने ये तीस एम एम से ज़्यादा क्योंकि लेमिनेट भी लगा है, तो आपको वो बात का ध्यान दे के स्क्रू लगाना है, नहीं तो स्क्रू बाहर हो जाएगा तो काम में फिनिशिंग जो है वो खत्म हो जाएगा। दोस्तों हमने एक बार के लिए दो स्क्रू टाइट कर लिया है, हम इसको इसके अंदर डाल के देखेंगे कि हमारा जो फेसिया है बराबर आ रहा है कि नहीं। तो मैं क्या करता हूँ, इसके अंदर एक बार के लिए डाल देता हूँ। तो यहाँ पे देखेंगे दोस्तों हमारा जो फेसिया एकदम से मतलब बाहर की तरफ से लेवल है और नीचे की तरफ से भी देखेंगे तो हमारा फेसिया पूरी तरह से यहाँ से वहां तक देखेंगे तो लेवल है। अगर आपका मान लीजिए नीचे से ऊपर लेवल नहीं आता है तो थोड़ा बहुत इसको निकाल के ये स्क्रू को खोल के थोड़ा बहुत इधर उधर एडजस्टमेंट कर सकते हैं। मेरा दोस्तों फाइनल मतलब बराबर है, कोई दिक्कत नहीं है। हम क्या करते हैं, बीच में भी एक स्क्रू लगा देते हैं। दोस्तों हमने स्क्रू को लगा दिया है, हम इसको इसके अंदर डाल देते हैं। दोस्तों यहाँ जो ये जो drawer है हमारा फाइनल फिटिंग हो गया है। अगर आपको इसके ऊपर भी एक फेसिया लगाना है या तो इसके नीचे लगाना है तो मैं वो तरीका बता देता हूँ आपको। जैसे मान लीजिए साइड में आपको लेवल रखना है तो साइड में लेवल रख सकते रखने के लिए मैं बता दिया किस तरह से रखना है। अगर ऊपर भी लगाना है तो मान लीजिए बीच में बीच में दो एम एम या आधा सूत का गैप देना है तो इसके हिसाब से आपको क्या करना है, यहाँ पे जितना भी गैप देना है वहाँ पे ये धार पे पट्टी रख लेना है और उसके ऊपर से ही मैं जो नीचे का drawer का धार दिखाया।
उसी तरह से यहाँ ये पट्टी इसके ऊपर रख के और आपको वहां से मेजर कर लेना है, तो आपका जो नीचे का गैप होगा कंटिन्यू आ जाएगा। दोस्तों हो सकता है और भी तरीके हैं, क्योंकि इसमें अंदर जो पट्टी लगाया रहता है उसमें भी होल डाल के भी, जैसे हंडिल का इसको मतलब हंडिल लगाते हैं जो होल का मेजर करके, उस तरह से भी लगा सकते हैं, इस तरह से भी लगा सकते हैं। दोस्तों हमारा ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइए। अगर कुछ भी आपको पूछना है तो नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। दोस्तों वीडियो अगर अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके साथ में घंटा जरूर दबा लेना। मैं मिलता हूँ दोस्तों अगले वीडियो में नए टॉपिक से, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।